मैं समाज सेवी नहीं हूँ, मैं लोगों को जगाने की कोशिश कर रहा हूँ, लोगों के अंदर जोश भरने की कोशिश कर रहा हूँ। और जो अपने घरों में बैठ के पूरे हरियाणा में, राजस्थान में, उत्तर भारत में मेरी टीम बन के, टीम Harsh Chhikara बन के मेरे लिए काम कर रहे हैं, जिनको आज तक मैं शक्ल से भी नहीं जानता है, जिनसे कभी मुलाकात भी नहीं हुई, मैं उन मेरे सभी प्यारे भाइयों को सैल्यूट करता हूं, क्योंकि उनकी मेहनत के कारण Harsh Chhikara इतना फेमस हुआ है, इतना प्रसिद्ध हुआ है, वरना Harsh Chhikara को कोई नहीं जानता।
जी। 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 जी।
लेकिन उससे अलग जो मेरे को भाईचारा मिला ना, वो भाईचारा भी किसी ने नहीं कमाया।
जी। जी।
26-27 भाई तो ऐसे जो मेरे पास ही रहते हैं 24 आवर, जिनमें कोई पंजाब बॉर्डर धनौरी का है, कोई राजस्थान का है, कोई हिसार का है।
जी। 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 जी।
26 से 27 जो लड़के जो मेरे भाई हैं, माजाए भाई से भी ज़्यादा जो मेरे से प्रेम करते, मेरे से सपोर्ट करते हैं, वो 24 घंटे मेरे पास रहते, अपना घर परिवार छोड़ के।
जी। जी।
मैं ये कहता हूँ अगर वे नहीं होते तो शायद Harsh Chhikara नहीं होता।
जी।
और जो अपने घरों में बैठ के पूरे हरियाणा में, राजस्थान में, उत्तर भारत में मेरी टीम बन के, टीम Harsh Chhikara बन के मेरे लिए काम कर रहे हैं, जिनको आज तक मैं शक्ल से भी नहीं जानता है, जिनसे कभी मुलाकात भी नहीं हुई, मैं उन मेरे सभी प्यारे भाइयों को सैल्यूट करता हूं, क्योंकि उनकी मेहनत के कारण Harsh Chhikara इतना फेमस हुआ है, इतना प्रसिद्ध हुआ है, वरना Harsh Chhikara को कोई नहीं जानता।
जी। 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 हाँ सर, आपको इंस्टाग्राम मॉडल कहें कि फिटनेस मॉडल कहें, एक समाज सेवी कहें, मोटिवेशनल स्पीकर कहें, जैसे कि पब्लिक की आपके बारे में राय है, तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर, आप क्या हैं?
देखिए बहन, ना ही तो मैं कोई मॉडल हूँ, ना ही कोई फिटनेस मॉडल हूँ।
जी। जी।
अपनी सेहत, अपने शरीर का ख्याल सबको रखना चाहिए।
जी।
अभी किसान आंदोलन के दौरान मेरे को चोट लग गई थी कमर में, जिसके कारण मेरे को लगा कि आपकी बॉडी जो लैंग्वेज वो ख़राब हो रही है, उसको सुधारने के लिए थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर लेता हूँ।
जी। जी। जी।
तो इसीलिए फिट रहना बहुत ही ज़रूरी है। उससे अलग आप कह रहे थे समाज सेवी कहे या मोटिवेशनल स्पीकर कहे, ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
Harsh Chhikara जो भी हो रियल है, यानी कि वो रील बनने की कोशिश नहीं करता, वही कैमरे के पीछे है, वही कैमरे के आगे है।
जी। जी।
मैंने अपने जीवन में एक बात सोची है, मैं आपको बता दूं, समाज सेवा की जो बात है, मैं समाज सेवी नहीं हूँ, मैं लोगों को जगाने की कोशिश कर रहा हूँ, लोगों के अंदर जोश भरने की कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
सबसे पहले जब मैंने पहली वीडियो डाली किसी की मदद की, मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी मिली और बहुत ज़्यादा गालियाँ भी।
जी। जी।
अबे तू किसी को मद-, किसी की मदद तो कर रहा है, इतना बड़ा दिखावा क्यों कर रहा है?
जी।
मेरे को लोगों ने ये बोला।
हम्म।
लेकिन उन चीज़ों को छोड़ के अगर आज की हालात में हाल फिलहाल आप लोगों को देखोगे, हर गांव में, हर शहर में, हर जिले में कोई ना कोई भाई आपको समाज सेवा करता दिखाई देगा, वो भी वीडियो बना के डालते हुए।
हम्म, हम्म।
यानी कि लोगों के अंदर कहीं ना कहीं जागरूकता तो आई। अब Harsh Chhikara अकेला सबकी मदद नहीं कर सकता।
बिल्कुल।
Harsh Chhikara लोगों को जगाने की कोशिश कर रहा, यूथ को जगाने की कोशिश कर रहा।
बिल्कुल।
भाई आप भी घर, घरों से बाहर निकलो, यह मदद आप भी कर सकते हो।
जी बिल्कुल।
यही कारोबार बनता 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 आज हाल में मेरे बहुत सारे भाई जाग चुके हैं, जाग गए हैं, जो काम कर रहे हो, और आने वाले समय में हमें किसी नेता मंत्री की जरूरत नहीं पड़ेगी मदद के लिए।
जी।
देख लेना आप, ऐसे ही लोगों को हम जगाते रहे ना, हम गरीब आदमियों की डायरेक्ट उनके घर पे जाके मदद करने की कोशिश करते हैं।
जी। जी।
अगर आपने देखा हो कोई नेता मंत्री चुनाव जीतने के बाद किसी गरीब के घर मदद करने नहीं जाता।
बिल्कुल।
जब भी आप किसी नेता मंत्री के घर जाओ, मैं आपसे पर्सनली तौर पे एक बात कह रहा हूं, आप एक पत्रकार हो, आप मीडिया को चौथा स्तंभ बोलते हैं, आप हिम्मत रखते हो किसी एमपी एमएलए से सवाल करने की?
जी। जी। जी बिल्कुल। बिल्कुल सर, मैं पूरी हिम्मत रखती हूँ।
हिम्मत रखती हो तो आप एक सवाल करना कि आपकी सैलरी दो ढाई लाख रुपए होती है और आप पांच साल के दौरान
जी बोलिए। जी। जी।
पांच पांच सात सात करोड़ रुपए की दस दस गाड़ियां कैसे खरीद लेते हो?
जी।
सौ सौ करोड़ रुपए का बंगला कैसे बना लेते हो?
जी।
हजारों करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी कैसे जोड़ लेते हो उस दो ढाई लाख रुपए की सैलरी से?
जी।
शायद वो आपको जवाब नहीं दे पाएगा।
जी।
क्या है वो हमारे को ही तो लूट लूट खाते, वो कोई पैसों की मशीन थोड़ी लगा रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल।
जनता का पैसा जनता से ही खाते हैं।
जी।
नेता क्या करता है, सौ रुपए अगर लोगों से लेगा तो सिर्फ एक रुपया लगाएगा, निन्यानवे रुपए वो खुद खाएगा।
जी। जी।
और हम है ना, हम हम किसी की मदद कर दे, हमारे को बदनाम करने के लिए कुछ मूर्ख आवारा तत्व बाहर निकलेंगे और बोलेंगे पैसे खा गया, पैसे खा गया।
हम्म।
सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं, लोग ये भी कहते हैं जनता से पैसे क्यों ले रहा भाई?
हम्म।
पैसा सारा का सारा जनता से ही आता है, जनता में ही लगता है।
बिल्कुल।
इन्हीं का चून है, इन्हीं का पुण्य है, इन्हीं से कमाना होता है, इन्हीं से खाना होता है।
इन्हीं का। जी।
यह एक सच्चाई है।
जी।
क्या कोई मंदिर में कोई भगवान मंदिर को पैसे दे सकता है? नहीं, भगत पैसे देते हैं।
हम्म।
क्या किसी गुरुद्वारे में वहां का कोई गुरु पैसे दे सकता? नहीं, जनता ही पैसे देती है।
जी।
तो जो कुछ भी सिस्टम है वो जनता से ही चलता है, जनता के बगैर कुछ भी नहीं चलता।
जी। जी।
और जो हमारे पे उंगलियां उठाते हैं, मैं उनसे भी कहता हूं भाई आप भी ऐसा चेहरा बनो ना, आपके चेहरे को कोई पैसे दे।
बिल्कुल। जी।
आज के बुरे वक्त में अगर आप किसी से दो सौ रुपए भी निकलवा लो ना किसी की जेब से, मान लो आप बहुत ही सच्चे इंसान हो, और मैं लाखों लाखों रुपए लोगों की मदद के लिए एक एक घंटे में निकलवा सकता हूं, तो कुछ ना कुछ तो मेरे पे लोग ट्रस्ट करते ही होंगे।
जी। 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 जी।
तो क्या है मेरा जो कहना है, हम समाज को सुधारने की धीरे धीरे कोशिश कर रहे हैं और सौ फीसदी सुधारेंगे भी, क्योंकि लोग इसी ट्रैक पे आ रहे हैं, एक दूसरे की मदद कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
जब ये चैन बन जाएगी ना, ये साइकिल चलनी शुरू हो जाएगी, हमें किसी नेता मंत्री की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि गरीब के घर जाके हम डायरेक्ट ही मदद कर देंगे।
हाँ जी। जी।
अमीर भाई गरीब की उंगली पकड़ के उसका सहारा बने, तभी अच्छा समाज बनेगा।
बिल्कुल। जी।
तो घूम फिर के यार आपने समाज सेवा किस लिए शुरू की, किसको देख के की?
जी। जी।
मैं सबसे पहले तो आपको बता दूं, मैंने आ, आ, हालातों से सीखा, अपने घर परिवार से सीखा है। उन्नीस सौ सत्तानवे में दसवें महीने की दो तारीख इतवार के दिन मेरी माताजी की मृत्यु हो गई थी।
जी।
और मृत्यु का जो कारण था सिर्फ पचास हजार रुपये।
जी।
काश उस वक्त अगर हमारी जेब में पचास हज़ार रुपये होते तो आज मेरी भी माता जी ज़िंदा होती।
जी बिल्कुल।
मेरी माता जी की मौत का कारण था रीढ़ की हड्डी टूटना। और मेरी माता जी की जो मृत्यु हुई, पैसों के साथ साथ दूसरा कारण था, हम पावरफुल नहीं थे, हमारे पास सिफारिश नहीं थी।
जी। जी।
ये हिंदुस्तान है, अगर आपका एक्सीडेंट हो गया, आपका हाथ कट गया ना, पहले अस्पताल में जाके आपको फार्म भरना पड़ेगा, चाहे आपकी मृत्यु वहीं हो जाए, एडमिट आपको बाद में करेंगे।
जी। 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 जी।
ये हालात है हिंदुस्तान की। तो जब वहां सफदरजंग हॉस्पिटल के बाहर मेरी माँ तड़प रही थी,
जी।
मेरी माता जी को एक हफ्ते तक बेड नहीं मिला और बेड ना मिलने के कारण मेरी माता जी की मृत्यु होगी। मुझे उस चीज़ का आज भी दुख है। अगर आज इस वक्त मेरी माता जी जीवित होती, किसी अस्पताल के बाहर तड़प रही होती ना, मेरी माता जी के इलाज के लिए पचास करोड़ रुपए भी चाहते, मैं पचास करोड़ रुपए भी लगा सकता था, क्योंकि माँ एक ऐसी चीज़ है जो हमारे को इस जीवन में लेके आई है और उसके लिए ही हम कुछ नहीं कर सकते तो हम जीवन में कुछ भी नहीं कर सकते।
बिल्कुल सर। जी। जी।
लेकिन दो हज़ार बाईस में मैं बहुत खुश हूँ, मेरा परिवार बहुत खुश है, सबसे ज़्यादा मेरी पत्नी बहुत खुश है।
जी। जी। जी।
अगर मेरे बच्चे से जाके आप ये पूछोगे ना, बेटा तू बड़ा हो गया क्या बनेगा, मेरा छोटा मासूम बच्चा भी ये कहता पापा मैं भगत सिंह बनूंगा।
जी। जी।
पता है क्यों? वो अपने बाप से सीख रहा है।
बिल्कुल।
अगर उसका बाप कहीं ऐश्वर्या राय मलिका शेरावत उसको दिखाएगा ना, तो वो वही सीखेगा।
जी। वही।
वो अपने बाप से ये सीख रहा है, मेरा बाप भगत सिंह से सीख के ये मदद देकर रहा है, मैं बड़ा होकर भगत सिंह बनूंगा।
जी। जी।
उसकी सोच है ये।
जी।
अगर आप उसके बाल देखोगे, इतने बड़े बाल और के बाल नहीं कटवाता हो, क्योंकि मैंने छाती पे भगत सिंह का टैटू बनवा रखा है और उसमें भगत सिंह ने चोटी कर रखी है, तो वो भी ये कहता मैं भी भगत सिंह के तरह बाल रखूंगा, भगत सिंह बनना मने।
जी। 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 जी।
यही एक दूसरे से देख के सीखते हैं।
जी।